आज हम शुरू करेंगे conic sections में Parabola. अब देखिए <clears throat> ये Parabola क्या है। Parabola is basically a curve, ठीक है। आ, आ, आपको मैं बताता हूँ इसमें आ, सबसे पहले तो ये Parabola आया कहाँ से। देखिए एक कोनिक सेक्शन जो ओवरऑल चैप्टर है उसका नाम है कोनिक सेक्शन, मतलब सेक्शंस ऑफ कोन, मतलब मैं कोन को अलग-अलग तरीके से काटता हूँ तो जो मुझे कर्व्स मिलते हैं उनके अलग-अलग नाम रखे हुए हैं। तो उसमें one of the section is parabola. अब Parabola क्या है, मान लीजिए ये कोन है, मैं इसको ऐसे कट करता हूँ parallel to the slant height. ये जो है, ये जो लाइन है इसको हम स्लैंट हाइट बोलते हैं, ये तो सबको मालूम है। इस स्लैंट हाइट के पैरेलल अगर मैं इस Parabola को स्लाइस करता हूँ यहाँ से, ठीक है ना, यहाँ से मैंने इसे स्लाइस कर दिया तो यहाँ पे मुझे समवॉट इस टाइप का कर्व मिलेगा, जिसको कि मैं, जैसे एक गाजर है, अगर मैं उसको ऐसे स्लाइस करता हूँ तो मुझे कुछ इस टाइप का कर्व मिलेगा। और ये जो कर्व मिलेगा है ना, प्रोवाइडेड मैंने उसको कैसे कट किया है, parallel to the slant height, तो ये जो समवॉट मुझे कर्व कुछ इस टाइप का दिखेगा, that is called parabola. अब आगे देखिए, why is this parabola important. देखिए इसका सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस आपके साइंस में, फिजिक्स में है, बिकॉज uh, ये Parabola जो है फिजिक्स में एक टॉपिक है प्रोजेक्टाइल, जिसमें हमें करना क्या है कि जैसे मैं कोई एक ऑब्जेक्ट है, लेट्स से एक बॉल है, उसको मैं थ्रो करता हूँ, ठीक है, हवा में मैंने उस बॉल को थ्रो किया and this is let's say horizontal है ना, या फिर हम बोल सकते हैं ग्राउंड। मैं ग्राउंड में खड़ा होके, ठीक है, किसी एक बॉल को मैं थ्रो कर रहा हूँ एट एन एंगल, मैं वर्टिकली अपवर्ड्स थ्रो नहीं कर रहा हूँ, है ना, 90 डिग्री पे ऊपर मैं बॉल को नहीं फेंक रहा हूँ, लेकिन हाँ किसी एक एंगल पे, जैसे क्रिकेटर्स हैं, है ना, बॉल पकड़ते हैं फिर वो दूसरे फील्डर को पास करते हैं, तो बॉल को मैंने थ्रो किया at some angle let's say theta. तो अब मैंने ऐसे थ्रो किया तो बॉल कभी भी एक स्ट्रेट लाइन में मूव नहीं करता है। उसका रीज़न है कि ग्रेविटी उसको हमेशा नीचे की तरफ पुल करता है। तो वो जो बॉल है, अगर ग्रेविटी नहीं होती, एब्सेंस एब्सेंस ऑफ ग्रेविटी में वो बॉल एकदम स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करता, सीधा का सीधा। बट क्योंकि ग्रेविटी है तो ग्रेविटी की वजह से वो बॉल जो है कुछ ऐसा कर्व्ड पाथ ट्रेस करके ऐसे नीचे आके किसी एक पॉइंट पे गिर जाता है। तो ये जो पाथ उस बॉल ने ट्रेस किया है, जिस बॉल को थ्रो किया है क्रिकेटर ने, that path is called parabolic path.
और जो कर्व बना है उसको हम Parabola बोलते हैं, ठीक है ना। And one more example again, let's say, uh, मैं किसी बिल्डिंग के ऊपर खड़ा हूँ, uh, एक बहुत ही ऊँची बिल्डिंग है, उस बिल्डिंग के ऊपर से मैंने एक बॉल को थ्रो किया इन हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन। अगेन ये बॉल जो है स्ट्रेट लाइन में मूव नहीं करेगा बिकॉज ग्रेविटी है। अगर ग्रेविटी नहीं होती तो वो ball as per Newton's law straight line में मूव करता। अब वो बॉल क्या होगा, कुछ ऐसे, अ, पाथ ट्रैवल करके सीधे सीधे नीचे ज़मीन में आके गिर जाएगा। तो ये जो पाथ उस बॉल ने ट्रैवल किया, इस पाथ को हम बोलते हैं पैराबोलिक पाथ। तो ये जो कर्व फॉर्म हुआ इसको Parabola बोलते हैं। तो अब Parabola आपने देखा, देखिए सेक्शन ऑफ अ कोन है और वो सेक्शन हम कैसे निकालते हैं, इस तरीके से कि मैं अगर किसी कोन को parallel to slant height slice करता हूँ और उसके बेस को भी कट करता हूँ, ठीक है, तो उसमें जो कर्व फॉर्म होगा उसको हम Parabola बोलेंगे। अब, अ, ये भी मैंने बताया कि ये, अ, फिजिक्स में बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। अच्छा, अब, अ, अब Parabola की हम, अ, थोड़ी सी मैथमेटिकल डेफिनेशन देखेंगे। मैथमेटिकल डेफिनेशन देखने के लिए देखिए ये, अ, Parabola या फिर मैं ओवरऑल जो जितने भी conic sections हैं उन सब के लिए ये मतलब कॉमन डेफिनेशन रहेगी, अ, वो मैं आपको बताता हूँ। अ, एक पॉइंट है जिसको हम फिक्स पॉइंट बोल सकते हैं, एक पॉइंट है जो कि फिक्स्ड है, राइट, और लेट्स से एक लाइन है वो भी फिक्स्ड है। जैसे कि हम सर्कल का एग्जांपल लेते हैं, जैसे ये एक सर्कल है। अब सर्कल की अगर हमें पूछी जाए डेफिनेशन क्या है, है ना, अगर कोई पूछे कि सर्कल हम किसको बोलेंगे, तो जो इसकी फॉर्मल डेफिनेशन है it is set of all point, है ना, सर्कल के डेफिनेशन है set of all point equidistant from a fix point. उस फिक्स पॉइंट का नाम दिया हुआ है सेंटर ऑफ द सर्कल या सिंपली सेंटर। अब मुझे मालूम है ये जो है ये सर्कल है और इस सर्कल का मैं कोई भी पॉइंट अगर लेता हूँ और उसका डिस्टेंस इस सेंटर से लेता हूँ तो वो हमेशा मुझे एक कांस्टेंट यानी कि रेडियस के इक्वल मिलता है। मैं अगर ये डिस्टेंस मुझे 5 यूनिट्स मिल रहा है, मैं इस पॉइंट को अगर सेंटर से निकालता हूँ डिस्टेंस कितना है तो ये भी 5 मिलेगा, ये भी 5 मिलेगा, ये भी 5 मिलेगा एंड सो ऑन। तो ये है सर्कल की डेफिनेशन की set of all point which are equidistant from a fix point, और उस फिक्स पॉइंट का नाम है सेंटर।
तो एक सर्कल को डिफाइन करने के लिए मुझे एक फिक्स्ड पॉइंट की ज़रूरत है और वो कांस्टेंट डिस्टेंस की ज़रूरत है, राइट, है ना। तो अगर फिक्स पॉइंट मुझे मिल गया तो मैं कोई भी सर्कल ड्रॉ कर सकता हूँ, है ना। जैसे कि टेंथ में और नाइन्थ में अगर आपने कंस्ट्रक्शंस किए होंगे तो उसमें देखा होगा कोई भी सर्कल अगर हमें बनाना होता तो उसके लिए सबसे पहले उसका हम सेंटर लोकेट करते थे, फिर जो भी रेडियस दी है उस रेडियस के हिसाब से हम कंस्ट्रक्शन कर लेते थे। तो अब circle is also a conic section, है ना, लेकिन सर्कल के अलावा जो बाकी conic sections है like parabola, ellipse and hyperbola, उसके लिए हमें ये दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, fix point and fix line. अच्छा, मैं आपको बता दूं ये जो फिक्स पॉइंट है इसको हम फोकस बोलते हैं, ये जो फिक्स लाइन है इसका नाम दिया हुआ है डायरेक्ट्रिक्स, ठीक है। अब सपोज ये एक पॉइंट है और इसका डिस्टेंस इस फिक्स पॉइंट से और इसका डिस्टेंस इस फिक्स लाइन से, suppose this is let's say point one और ये फिक्स्ड पॉइंट को मैं एस ले लेता हूँ, let's say this is M one, ठीक है ना। अब पी वन एस, ठीक है ना, अपॉन पी वन एम वन, ये रेशो मैंने ले लिया। और सपोज मुझे ये रेशो कांस्टेंट मिलता है, लेट्स से फाइव मिलता है, ठीक है। अच्छा, मैंने एक दूसरा पॉइंट ले लिया लेट्स से पी टू। अब इस पी टू का इस एस से मैं डिस्टेंस लेता हूँ और इस पी टू का मैं इस फिक्स लाइन से एक डिस्टेंस लेता हूँ, let's say this point is M two. Distance का मतलब हमेशा मुझे परपेंडिकुलर डिस्टेंस लेना होता है अनलेस अदरवाइज स्टेटेड। तो अगेन मैं इस पी टू एस और पी टू एम टू ये रेशो निकालता हूँ और सपोज मुझे ये रेशो अगेन फाइव मिलता है, ठीक है। मैंने ऐसे ही एक तीसरा पॉइंट लिया, let's say P three and P three S और सिमिलरली पी थ्री एम थ्री, वो रेशो मैंने निकाला, है ना, let's say P three S upon P three M three, और ये रेशो भी मुझे कितना मिला, फाइव मिला। तो पॉसिबल है, है ना, मतलब मैं इस टू डी प्लेन में ऐसे वो सारे पॉइंट्स ढूंढ सकता हूँ कि जिसका इस फिक्स पॉइंट से डिस्टेंस और जिसका इस फिक्स लाइन से डिस्टेंस का जो रेशो है वो कांस्टेंट मिले। इस फाइव को मैं हटा देता हूँ लेट्स से ई से, सपोज मुझे वो रेशो हमेशा ई मिल रहा है, ठीक है ना। तो ये जो फिक्स्ड रेशो है, है ना, ये कंडीशन बिल्कुल वैलिड है, है ना। हो सकता है कि मैं ऐसे एन नंबर ऑफ पॉइंट्स ढूंढ पाऊँ जिसका डिस्टेंस फिक्स पॉइंट और फिक्स लाइन से वाला जो रेशो है वो हमेशा मुझे कांस्टेंट मिले। तो ये जो कांस्टेंट रेशो जिसको मैंने ई से रिप्रेजेंट किया है इसको हम बोलते हैं इसेंट्रिसिटी।
इसेंट्रिसिटी। ठीक है, तो ये आपने समझा कि ये जो रेशो है, जो कांस्टेंट रेशो है, and that is represented by E, और उसको हम बोलते हैं एसेंट्रिसिटी। अब देखिए इस एसेंट्रिसिटी के लिए हमारे पास तीन केसेस हैं। अ, एक तो है कि एसेंट्रिसिटी जो है वो 1 मिलेगा, दूसरा केस है एसेंट्रिसिटी आपको ग्रेटर देन 1 मिलेगा, तीसरा केस है एसेंट्रिसिटी आपको लेस देन 1 मिलेगा। और भी, अ, और केस हो सकते हैं, like, uh, let's say the eccentricity is 0, है ना, एक केस ये भी हम लिख सकते हैं द एसेंट्रिसिटी इज 0। अ, अब देखिए व्हेन एसेंट्रिसिटी इज 1, द जो कर्व हम ट्रेस करेंगे दैट विल बी Parabola. अगर eccentricity is greater than 1, hyperbola. If eccentricity is less than 1, ellipse, and if eccentricity is 0 then circle. ठीक है, तो ये मैंने आपको एक कॉमन डेफिनेशन दे दी, अ, conic सेक्शन की। अब हम आते हैं Parabola पे, बिकॉज हमारा टॉपिक Parabola है। तो Parabola में हमने यहाँ पे क्या देखा कि इसेंट्रिसिटी इज 1, है ना, इसेंट्रिसिटी इज 1। अगेन मैं वो डायग्राम बनाता हूँ। Uh, this is let's say any curve and this is the fixed point जिसको हम क्या बोलते थे, फोकस। ठीक है, and this is the fix line जिसको हमने नाम क्या दिया हुआ, नाम क्या दिया हुआ है, डायरेक्ट्रिक्स। और ये जो कर्व बन रहा है, इस कर्व का अगर मैं कोई भी पॉइंट लेता हूँ, let's say P and let's say this is S। अब मैंने क्या देखा कि अगर ये M है तो P S upon P M, ये रेशियो जो है इसको हम एसेंट्रिसिटी E से रिप्रेजेंट करते थे, लेकिन Parabola में ये जो रेशियो है ये कितना होना चाहिए, 1 होना चाहिए। 1 होना चाहिए मतलब पी एस किस है ना, इसको मैं क्रॉस मल्टीप्लाई अगर करता हूँ तो पी एस है ना, P M into one P M बन जाएगा, मतलब P S is equal to P M बन जाएगा। जिसका ये मतलब हुआ कि ये जो पॉइंट पी है इसका एस से जितना डिस्टेंस है, इस पॉइंट का इस एम से भी उतना ही डिस्टेंस, माना ये जो पॉइंट पी है इसका इस फिक्स पॉइंट से जितना डिस्टेंस है इसका इस फिक्स लाइन से भी उतना ही डिस्टेंस है। मतलब हम Parabola की एक और डेफिनेशन यहाँ पे बना सकते हैं या उसी डेफिनेशन को हम मॉडिफाई कर सकते हैं कि मान लीजिए ये फिक्स पॉइंट है और ये फिक्स लाइन है, ठीक है ना, ये फिक्स्ड पॉइंट है, ये फिक्स लाइन है। फिक्स पॉइंट को नाम हमने दे दिया फोकस, फिक्स लाइन को हमने नाम दे दिया डायरेक्ट्रिक्स, और मैंने ये एक पॉइंट ढूंढा इस तरीके से कि इसका डिस्टेंस अगर यहाँ से 5 यूनिट मिल रहा है तो इसका डिस्टेंस यहाँ से 5 यूनिट ही मिलना चाहिए। एक पॉइंट मैंने और ढूंढा, इसका इस फिक्स पॉइंट से डिस्टेंस है लेट्स से 6, तो इसका इस लाइन से भी डिस्टेंस कितना है 6। मैंने एक और पॉइंट ढूंढा, इसका इस पॉइंट से डिस्टेंस है लेट्स से 7, तो इसका इस लाइन से भी डिस्टेंस कितना है 7। ये जो पॉइंट है ये इस पॉइंट से, फिक्स पॉइंट से 7 यूनिट के डिस्टेंस पे, 7 सेंटीमीटर बोल लीजिए। इस पॉइंट को अगर मैं इस लाइन से डिस्टेंस मेजर करता हूँ तो वो भी 7 सेंटीमीटर मिलता है। तो ऐसे है ना। अब देखिए ये डिस्टेंस ये डिस्टेंस इक्वल नहीं है, लेकिन ये दोनों इस पॉइंट का डिस्टेंस फिक्स पॉइंट और फिक्स लाइन से इक्वल है, मतलब ये 5 मिल रहा है तो ये भी 5 मिल रहा है, लेकिन हाँ ये दो डिस्टेंस आपस में इक्वल नहीं है, होने भी नहीं चाहिए, लेकिन ये दोनों डिस्टेंस आपस में इक्वल होने चाहिए। जब ऐसी कंडीशन हो जाए कि मैं कोई, कोई भी पॉइंट लेता हूँ तो उसका डिस्टेंस यहाँ से और यहाँ से इक्वल मिलता है, तो वो जितने भी ऐसे पॉइंट्स हैं, जितने भी ऐसे सेट ऑफ पॉइंट हैं, उन सबको अगर मैं कंबाइन कर दूं तो मुझे जो कर्व मिलेगा उस कर्व को हम क्या बोलेंगे, Parabola. ठीक है, तो parabola is what, it is set of all point which, uh, which is equidistant from a fixed point called focus and fixed line called directrix. ठीक है, और Parabola के लिए हम क्या बोल सकते हैं, इसेंट्रिसिटी यानी जो रेशो है वो रेशो क्या होगा, हमेशा 1 होगा। तो ये हमने देखी Parabola की डेफिनेशन। अब देखिए आगे हम देखेंगे इक्वेशन ऑफ Parabola. ठीक है, इक्वेशन ऑफ Parabola. अब देखिए आपका जो CBSE या जो NCERT टेक्स्ट बुक है उसमें बहुत लिमिटेड नंबर ऑफ क्वेश्चंस दिए हुए हैं Parabola के, बहुत ही बेसिक क्वेश्चंस दिए हुए हैं। मैं आपको थोड़ा सा कुछ एक्स्ट्रा ज़रूर बताऊंगा क्योंकि कई स्कूल्स में थोड़ा सा टीचर जो है एक्स्ट्रा क्वेश्चंस करवा देते हैं। तो आ, मैं आपको पहले तो डेरिवेशन बताऊंगा, है ना, ये फॉर्मूला आया कहाँ से। ये डेरिवेशन बताने का एक मेरा मोटिव भी है या कहिए कि एक रीज़न है, क्योंकि आगे कुछ ऐसे क्वेश्चंस मिलेंगे जो अगर हमने डेरिवेशन किया हुआ है तो हमें वो क्वेश्चन समझने में ईजी होगा, ठीक है ना। अदरवाइज वो क्वेश्चन सॉल्व करने में थोड़ा सा हमें आ, मुश्किल हो सकती है। अब इक्वेशन ऑफ Parabola के लिए सबसे पहले तो सपोज ये कर्व है Parabola का और this is the fixed point, this is the fixed line, ठीक है ना। मैं थोड़ा सा इसको दूर बना देता हूँ। तो ये जो फिक्स लाइन है इसको हमने नाम दिया था डायरेक्ट्रिक्स। मैं आपको इसमें डेफिनेशंस भी बताते जाऊंगा। ये जो फिक्स पॉइंट है इसको हमने नाम दिया था फोकस। अब देखिए यहाँ पे कुछ और चीज़ें, अब इस फोकस से मैं एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करता हूँ इस तरीके से कि वो इस डायरेक्ट्रिक्स के परपेंडिकुलर हो, बनाया जा सकता है। इस फोकस से मैं इनफाइनाइट लाइंस ड्रॉ कर सकता हूँ in n number of directions, but एक ही लाइन होगा जो परपेंडिकुलर टू दिस डायरेक्ट्रिक्स होगा। तो ऐसा लाइन जो परपेंडिकुलर टू डायरेक्ट्रिक्स है एंड फोकस से पास होता है, क्योंकि अगेन इस डायरेक्ट्रिक्स के भी हम इनफाइनाइट परपेंडिकुलर लाइंस ड्रॉ कर सकते हैं, लेकिन एक ही लाइन होगा जो फोकस से पास होगा। तो ऐसा लाइन जो फोकस से पास हो रहा है और परपेंडिकुलर टू डायरेक्ट्रिक्स है, उस लाइन को हम बोलते हैं एक्सिस ऑफ Parabola. ठीक है, इस लाइन को हम बोलते हैं axis of parabola. This concept is used in like physics में जो लाइट चैप्टर है उसमें principal axis of lens and mirror जो आपने पढ़ा होगा वो, uh, ये उससे आप कोरिलेट कर सकते हैं। अच्छा, अब ये हो गया एक्सिस ऑफ Parabola. ये जो एक्सिस है ये कहीं ना कहीं इस Parabola को टच करता है। जिस जगह पे ये Parabola को टच करता है that point is known as vertex. ठीक है, वर्टेक्स ऑफ Parabola. ठीक है, इतना समझ में आ गया। अच्छा, मेरी drawing is not very good, ये टेढ़ी मेढ़ी लाइन है, आप हम इसको जो है सीधा लाइन ही मान के चलिए। नाउ डेरिवेशन, अब आगे देखिए। अच्छा, इसको हमने वर्टेक्स बोल दिया, इसको हमने फो-, फोकस बोल दिया। अब यहाँ पे, अम, डेरिवेशन करने के लिए मैं क्या करता हूँ कि ये जो वर्टेक्स है, ठीक है ना, ये जो वर्टेक्स है यहाँ से मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूँ perpendicular to this principal axis. Obviously ये जो लाइन मैंने ड्रॉ किया हुआ है, अगेन देखो ये, अ, एकदम स्ट्रेट लाइन नहीं है। अच्छा, ये मैंने परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ किया perpendicular to the principal axis, ठीक है ना। अब मैं क्या करूंगा कि इसमें, अ, ये जो परपेंडिकुलर लाइन है इसको मैंने वाई एक्सिस चूज कर लिया, वाई डैश और ये जो प्रिंसिपल एक्सिस था Parabola का, है ना, ये जो एक्सिस ऑफ Parabola था, इसको मैंने एक्स एक्सिस चूज कर लिया कोऑर्डिनेट सिस्टम में, ठीक है, ताकि मैं डेरिवेशन कर चुकूं, कर सकूँ। अब ये जो फोकस है इसको सपोज मैं एस नाम दे देता हूँ, let this point be S, let the vertex be V, है ना, हम वी नाम दे देते हैं, या ओरिजिन, इसको मैं ओरिजिन लूंगा। ये जो वर्टेक्स है इसको मैंने ओरिजिन ले लिया, ठीक है, वर्टेक्स को मैंने ओरिजिन ले लिया। अब देखिए ये जो फोकस है इसके कोऑर्डिनेट्स को मैं लेता हूँ ए कॉमा ज़ीरो। अब देखिए ए कॉमा ज़ीरो मैंने क्यों लिया, अम, इसको मैंने एक्स एक्सिस माना हुआ है। एक्स एक्सिस में कोई भी पॉइंट जो है एक्स वन कॉमा ज़ीरो के फॉर्म में होता है, तो मैंने क्या अज्यूम किया कि ओरिजिन से इस फोकस तक का जो डिस्टेंस है वो कितना है, ए है, ठीक है, स्मॉल ए। तो इतने डिस्टेंस को मैंने अगर ए अज्यूम किया तो ऑब्वियसली ये जो पॉइंट एस है फोकस, इसके कोऑर्डिनेट क्या होने चाहिए, ए कॉमा ज़ीरो होना चाहिए। अब देखिए v is vertex, क्या ये v vertex Parabola के ऊपर है? बिल्कुल ऊपर है। अच्छा, वर्टेक्स इज ऑन Parabola, और Parabola की डेफिनेशन क्या है, any point on parabola is at equal distance from focus and directrix. इसका ये मतलब इस वर्टेक्स का अगर इस फोकस से डिस्टेंस ए है तो इस वर्टेक्स का इस डायरेक्ट्रिक्स से भी डिस्टेंस ए होना चाहिए। मैं इस पॉइंट को एम अज्यूम कर लेता हूँ, बट क्योंकि मैंने इसको ओरिजिन लिया तो ये नेगेटिव डायरेक्शन में मूव कर रहा है, तो इस एम के कोऑर्डिनेट क्या हो जाएंगे, माइनस ए एंड ज़ीरो। अच्छा, straight line, this is any straight line parallel to y axis, parallel to y axis, any line parallel to y axis, equation क्या होता है, x equals to something के फॉर्म में, और x equals to यहाँ पे कितना आ जाएगा, because this distance is negative a, तो x equals to minus a, या फिर इसकी इक्वेशन हो जाएगी x plus a equals to zero, ठीक है। तो इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स क्या मिल गई मेरे को, x plus a equals to zero. इतना समझ में आ गया। अच्छा, अब suppose this is any point P and let the coordinate be x comma y. इस P को मैं S से ज्वाइन करता हूं और इस P को मैं इस डायरेक्ट्रिक्स से ज्वाइन करता हूं। Suppose this point is let's say N, मैंने परपेंडिकुलर ड्रॉप किया P से, है ना। अगेन डायग्राम मेरा बहुत परफेक्ट नहीं है, तो Equation of directrix is x plus a equals to zero, ये तो हमने लिख लिया। अच्छा, ये हो गया आपका P से लेके N, ठीक है ना। परपेंडिकुलर मैंने ड्रॉप किया from any random point P। इस P से मैं एक परपेंडिकुलर ड्रॉप करता हूँ on x axis and let this point be P N S M, let's say this point be Q। हमने Q कर लिया, ठीक है, इतना समझ में आ गया। अच्छा, अब um, बाय डेफिनेशन ऑफ parabola, देखिए P क्या है, P is any point on parabola. तो parabola की डेफिनेशन है कि P से लेके S फोकस तक का जो डिस्टेंस होगा, P से लेके S तक का जो डिस्टेंस होगा, P से लेके N तक भी वही डिस्टेंस होना चाहिए। That means P S must be equal to P N by definition, है ना। पी एस जो डिस्टेंस है, पी एन जो डिस्टेंस है, ये इक्वल होना चाहिए। अब देखिए P N must be equal to Q M होना चाहिए। ये जो क्यू एम है इसको मैं Q V plus V M लिख सकता हूँ, लिख सकता हूँ ऐसे, ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया। अब देखिए पी एस यहाँ पे कर लेते हैं, पी एस, अच्छा एस के कोऑर्डिनेट क्या थे, ए कॉमा ज़ीरो, तो इन दोनों के बीच में हम डिस्टेंस फॉर्म है ना, डिस्टेंस फॉर्मूला लगा लेंगे। x minus x one, distance formula क्या होता है, डिस्टेंस फॉर्मूला होता है d equals to under root of x two minus x one का whole square and y two minus y one with a whole square, ये फॉर्मूला होता है। तो यहाँ पे मैंने x one y one x two y two या फिर x one y one x two y two कैसे भी ले सकता हूँ मैं, ठीक है ना। तो मैं यहाँ पे फॉर्मूला लगा दूंगा, फॉर्मूला लगाऊंगा तो ये हो जाएगा x minus a whole square y minus zero whole square with a root. ये क्या बन गया, पी एस बन गया, ठीक है ना। P S is what, under root of this thing. अच्छा, पी एन जो है वो क्यू एम के इक्वल होगा, है ना, क्योंकि देखिए पी एन यहीं से मैंने परपेंडिकुलर ड्रॉप किया, ये क्या बन गया, एक रेक्टेंगल। देखिए ये भी 90 डिग्री, ये भी 90 degree, obviously I am sorry, obviously ये पूरा क्या होना चाहिए, रेक्टेंगल, और रेक्टेंगल में ऑपोजिट साइड्स आर इक्वल। इसका मतलब P N must be equal to Q M, और क्यू एम को हमने क्या लिखा था, Q V plus V M. अच्छा, अब देखिए मैं इसको थोड़ी देर क्लियर अप कर देता हूँ। ये जो क्यू वी है, देखिए पी के कोऑर्डिनेट क्या है, एक्स कॉमा वाई। ध्यान दीजिए ये जो एक्स है, दिस एक्स विल बी यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस, और वाई जो है वो यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस। coordinate geometry में हमने पढ़ा है कि अगर ये कोई एक पॉइंट है पी एक्स कॉमा वाई, यहाँ से मैं एक परपेंडिकुलर ड्रॉप करता हूँ एक्स एक्सिस पे, यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉप करता हूँ वाई एक्सिस पे, तो इतना डिस्टेंस जो है, है ना, वाई एक्सिस से लेके पॉइंट तक का डिस्टेंस दैट इज एक्स, और उस पॉइंट का डिस्टेंस एक्स एक्सिस से जो है वाई होता है। ये जो डिस्टेंस है ये एक्स वाले इस पोर्शन के इक्वल होता है, ये बात हमको मालूम है। तो इसका ये मतलब है कि ये जो एक्स है this must be equal to V Q, तो ये जो क्यू वी या वी क्यू है this must be equal to what, X, ये हो गया। अच्छा वी क्यू तो मुझे एक्स मिल गया, और एम वी कितना है, एम वी जो है मुझे डिस्टेंस लेना है, ध्यान रखिए मुझे डिस्टेंस लेना है एंड नॉट और डायरेक्शन। तो ये डिस्टेंस तो टोटल ए है, है ना, हम यहाँ पे डिस्टेंस की बात कर रहे हैं ना, तो हम साइन को नहीं लेंगे, तो एक्स प्लस ए मुझे ये लेना चाहिए, एक्स प्लस ए, मुझे ये एम क्यू टोटल डिस्टेंस लेना है, डायरेक्शंस नहीं लेना है, तो एक्स प्लस ए हो जाएगा। ठीक है, इतना समझ में आ गया। अब this x plus a and this must be equal. अब देखिए हम उनको क्या करेंगे, इक्वेट कर देंगे। तो under root of x minus a whole square, now y minus 0 is what, y, y square is equal to x plus a. अच्छा, squaring both side, squaring both side, यहाँ से रूट हट जाएगा और यहाँ पे मॉड को हटा के हम सीधा सीधा x plus a whole square लिख सकते हैं। ठीक है, इसको वहाँ शिफ्ट कर देते हैं। आगे देखिए, तो मेरे पास y square is equal to x plus a whole square आ गया, और ये x माइनस ए उधर जब शिफ्ट हो जाएगा तो ये minus of x minus a whole square आ गया। ठीक है, इतना समझ में आ गया।
हमें करना क्या है अब, a plus b whole square, a minus b whole square, है ना, फॉर्मूला लगा लेते हैं, या फिर डायरेक्टली अगर फॉर्मूला मालूम है तो आप वैसे भी लिख सकते हैं। A plus b whole square is a square b square two a x, ऐसे लिख लेते हैं, ठीक है ना। टू ए बी होता है तो two x into a, two a x में एक्स को बाद में लिख रहा हूँ। This becomes x square plus a square minus two a x, ठीक है। A square plus two b square plus two a b, और ये हो गया a square plus b square minus two a b. Bracket open करेंगे, ब्रैकेट ओपन करेंगे हो जाएगा minus x square minus a square plus two x. ये देखिए a square and a square gets cancel, x square and x square gets cancel, two a x plus two a x कितना हो जाएगा, टू प्लस टू फोर। तो वाई स्क्वायर इक्वल्स टू मुझे क्या मिल गया, फोर ए एक्स। तो this is the equation of parabola, ठीक है ना। Y square equals to four a x जो मुझे मिला है, this is the equation of parabola, और ये है equation of parabola in standard form, ठीक है, जहाँ पे Parabola इस टाइप का होगा, ठीक है ना, हमें ध्यान रखना है Parabola इस टाइप का होगा। इसको हम राइट हैंडेड Parabola भी बोलते हैं। आ, इस Parabola की कुछ आ, मैं आपको प्रॉपर्टीज बता दूं। सबसे पहले तो आपको y square equals to four a x मिला हुआ है। अगर मैं स्क्वायर हटाता हूँ तो ये हो जाएगा y is equal to plus और minus under root of which can be written as, ठीक है। तो इससे हमें ये पता चलता है कि जो Parabola है इस टाइप का हमने बनाया हुआ है, है ना, या तो y की value plus two root a x है या फिर minus two root a x है। इसका मतलब है ना, हम ये इंटरप्रेट करेंगे कि जो Parabola है it is symmetrical about this x axis. The parabola is symmetrical about x axis इस केस में, है ना, y square equals to four a x के केस में सिमेट्रिकल अबाउट एक्स एक्सिस, मतलब इसका आधा हाफ ऊपर है, आधा हाफ एक्स एक्सिस के नीचे है। अगर मैं एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉप करता हूँ, अगर इसके coordinate let's say x and y हैं, तो इसके coordinate x and minus y होने चाहिए। मतलब अगर ये डिस्टेंस y है तो ये डिस्टेंस क्या हो जाएगा, नेगेटिव y।
ठीक है ना, मतलब जितना डिस्टेंस ऊपर उतना ही डिस्टेंस नीचे, ठीक है, सिमेट्रिकल अबाउट एक्स एक्सिस, ठीक है, ये हो गया। नाउ, uh, दूसरी चीज़, ये जो Parabola है, uh, हमने इसमें एक्सिस ही ऐसे लिए हुए हैं कि इसका वर्टेक्स कहाँ पे पड़ता है, ओरिजिन पे। अच्छा, वर्टेक्स ओरिजिन पे पड़ता है और ओरिजिन पे क्या हो रहा है, ये वाई एक्सिस पास हो रहा है वर्टेक्स से, तो ये जो वाई एक्सिस क्या बन गया, टेंजेंट, ठीक है। तो ये जो वाई एक्सिस है ये क्या बन गया, इस Parabola का टेंजेंट, कहाँ पे, वर्टेक्स पे, ठीक है ना। और मोरओवर ये जो Parabola है ये इस एक्सिस को सिर्फ ओरिजिन पे टच करता है, दोनों एक्सिस को, है ना, और कहीं पे भी ये टच नहीं कर रहा है, ये एक्सपैंड होते जा रहा है। तो द Parabola touch touches the coordinate axis only at the origin. अच्छा, वाई स्क्वायर अगर मैं यहाँ पे नेगेटिव वैल्यू डालता हूँ, let's say x is equal to some negative value डालता हूँ, तो मुझे y square is equal to मान लीजिए माइनस टू, तो माइनस एट ए, तो under root of negative number मिल जाएगा मुझे वाई, नॉट पॉसिबल। मतलब ये Parabola सिर्फ राइट हैंड साइड में है, लेफ्ट हैंड साइड में है ना, मतलब नेगेटिव वैल्यू ऑफ एक्स के लिए Parabola का कोई भी, मतलब ये Parabola जो है ओरिजिन के राइट हैंड साइड में ही है, लेफ्ट हैंड साइड में ये हम स्केच नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना, इस तरफ ये है ही नहीं, ठीक है। फिर आ, ये आपने देखी Parabola की कुछ प्रॉपर्टीज कह सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ लेटस रेक्टम, लेटस रेक्टम और डबल ऑर्डिनेट। देखिए डबल ऑर्डिनेट और लेटस रेक्टम क्या होता है, ये Parabola है, ठीक है ना, ये हो गया Parabola का एक्सिस। अब सपोज मैंने एक लाइन ड्रॉ किया परपेंडिकुलर टू द एक्सिस, ठीक है, the line is perpendicular to the axis. अच्छा, अब ये लाइन जो है क्या कर रहा है, Parabola को दो पॉइंट पे कट कर रहा है, ठीक है। तो suppose this is M and this is M dash, तो ये जो एम एम डैश लाइन है जो perpendicular to the axis of parabola है और Parabola को दो पॉइंट पे कट कर रहा है, इसको हम बोलेंगे डबल ऑर्डिनेट, ठीक है, ध्यान रखिए डबल ऑर्डिनेट हम एम एम डैश को बोलेंगे, पूरे को बोलेंगे। देखिए वैसे भी coordinate geometry में हमने देखा था, अगर हम x कॉमा वाई लिखते हैं, है ना, याद रखने की एक ट्रिक में, जैसे x होता है हमेशा एब्सिसा और जो y वाला पॉइंट है उसको हम बोलते हैं ऑर्डिनेट। ठीक है, तो यहाँ पे डबल ऑर्डिनेट मतलब देखिए आधा y का पोर्शन ऊपर और आधा y का पोर्शन नीचे, तो दो बार ऑर्डिनेट मिल रहा है, इसलिए इसका नाम डबल ऑर्डिनेट। हम ऐसे जो है इसको ध्यान रख सकते हैं कि व्हाट इज डबल ऑर्डिनेट। तो आ, ये हो गया। फिर now what is latus rectum. तो देखिए ये जो Parabola है इसके हम इनफाइनाइट डबल ऑर्डिनेट्स बना सकते हैं, वन टू, है ना, ऐसे इनफाइनाइट डबल ऑर्डिनेट्स बना सकते हैं, but there is one double ordinate which is very special, वो है जो कि फोकस से पास होगा। ठीक है ना, फोकस से जो डबल ऑर्डिनेट पास होता है उसको हम बोलते हैं लेटस रेक्टम। ठीक है, फोकस से जो डबल ऑर्डिनेट पास होता है उसको हम बोलेंगे लेटस रेक्टम। ठीक है, इतना समझ में आ गया। अब देखिए इस लेटस रेक्टम की वैल्यू क्या होगी या लेटस रेक्टम का लेंथ क्या होगा वो समझते हैं। अब देखिए लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम के लिए suppose this is the parabola, ये हो गया आपका focus, suppose this is vertex and latus rectum हो गया ये एल, एल डैश। अब मैंने अज्यूम किया कि इतना डिस्टेंस जो है ये एल से लेके एस तक, ठीक है ना, suppose this distance is k, तो ये वाला डिस्टेंस भी के होना चाहिए, बट क्योंकि नेगेटिव डायरेक्शन में है तो माइनस के। अच्छा, इस एल के कोऑर्डिनेट क्या हो जाएंगे, देखिए इतना डिस्टेंस क्या है ए, है ना, एक्स वाला कोऑर्डिनेट हो गया ए, वाई वाला कोऑर्डिनेट कितना हो गया के, तो ये जो एल है इसके कोऑर्डिनेट हो जाएंगे ए कॉमा के, एक्स हो गया ए और वाई हो गया के। अच्छा, इस Parabola की इक्वेशन क्या है, y square equals to four a x. ठीक है, y square equals to four a x, x और वाई क्या है यहाँ पे, any point on this parabola, a और के क्या है, any point on this parabola, मतलब x की जगह a और y की जगह अगर मैं k डालूं तो वो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करना चाहिए। तो मैंने y की जगह क्या डाल दिया, k, तो k स्क्वायर है ना, मेरे पास इक्वेशन क्या था, तो y की जगह मैंने डाल दिया k, k square is equal to four a, x की जगह क्या डाल दिया, a डाल दिया। तो four into a into a यानी कि फोर ए स्क्वायर, तो k square is equal to four a square यानी कि k is equal to under root of यानी कि टू ए। तो k मुझे कितना मिल गया, टू ए। अब देखिए लेटस रेक्टम का लेंथ कितना है, k टाइम्स ऊपर है और k टाइम्स नीचे है, यानी टू के है ना। हम लेंथ की बात कर रहे हैं, है ना, हम यहाँ पे डायरेक्शन नहीं लेंगे। तो यहाँ पे लेंथ कितना हो गया, टू के हो गया, k times up and k times down, two k. तो k की वैल्यू कितनी है, टू ए, ये हो जाएगा टू इंटू के की जगह टू ए लिख लीजिए एंड दैट इज फोर ए। तो लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम कितना हो जाएगा, फोर टाइम्स ए। ये हमारा फॉर्मूला आ गया, ठीक है, इतना समझ में आ गया।